मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको इस वीडियो में आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल बताऊंगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि रोज़ाना मैं राशिफल के बीच में एक यतिवाणी कार्यक्रम पेश किया करता हूं और उस यतिवाणी कार्यक्रम में किसी न किसी नए विषय पर मैं आपके लिए जानकारी लेकर आता हूं। आज भी मैं राशिफल के बीच में यतिवाणी कार्यक्रम पेश करूंगा और आज भी मैं आपके लिए एक नए विषय पर जानकारी लेकर आया हूं। आज का जो विषय है वह है हमारे कुल के कुल देवता और कुल देवी माता हमारे लिए रक्षा का कवच होते हैं। इस विषय पर मैं ज़्यादा जानकारी आपको यतिवाणी कार्यक्रम में दूंगा। <clears throat> आप मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें और कुलदेवी माता और कुलदेव के बारे में ज़रूर विचार करें, सोचें। इस समय सबसे पहले देखते हैं कि आज के दिन का पंचांग क्या है। आज दिनांक 21 अगस्त 2019 बुधवार का दिन, भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि दिन रात रहेगी। गंडमूल संज्ञक अश्विनी नक्षत्र मध्य रात्रि बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा, फिर भरणी नक्षत्र शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात मेष राशि में गोचर करता रहेगा। आज का राहुकाल दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट से दो बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। आज बुधवार को अभिजीत मुहूर्त नहीं होता है। आज बुधवार को उत्तर दिशा में दिशाशूल रहता है, इसलिए अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो उत्तर दिशा की यात्रा को टालना ठीक रहेगा। आज बलराम जयंती है और रांधन छठ भी है। आपको बलराम जयंती और रांधन छठ की हार्दिक शुभकामना। यह था आज के दिन का पंचांग। और अब देखते हैं कि आज का दिन बारह राशि वालों के लिए कैसा बीतने वाला है। बारह राशि वालों का राशिफल क्या है। सबसे पहले देखते हैं मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है और आज आपके सोचे समझे काम सभी बन जाएंगे या रुके अटके हैं वह आगे बढ़ेंगे। आपके लिए आज काफ़ी कुछ नए अवसर भी मिलने वाले हैं। <clears throat> अच्छे काम जो हैं वह पुराने हैं, वह भले ही रुके अटके हो, लेकिन आज थोड़ा प्रयास करें वह ज़रूर पूरे हो जाएंगे। घर में शुभ समाचार मिलने से खुशियों की लहर दौड़ जाएगी। अब देखते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन विपरीत गोचर वाला बन गया है, इसलिए बहुत सावधानी से दिन बिताएं और किसी से आज बहस आदि ना करें। अपने आप पर किसी और का दबाव न बनने देवे। पैसे के लेन देन में सावधानी बरतें और साथ ही अपने खर्च पर नियंत्रण रखें। आज यात्रा को टाल दें क्योंकि आज आपके बारहवें खर्च स्थान का चंद्रमा है। अब देखते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा बीतेगा। आपका आत्मविश्वास आपको बड़े लंबे बड़े और लंबे समय तक लाभ दिलवाने वाले फैसले लेने में सहायक सिद्ध होगा। व्यापार व्यवसाय की स्थिति में लाभ और सुधार दोनों अब होने लगेंगे। परिवार में भी अब सुख चैन और समृद्धि आएगी।
अब देखते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन पक्ष के गोचर वाला बना रहेगा। आज कोई नया पद ग्रहण कर सकते हैं, किसी नई जॉब की जगह इंटरव्यू आदि के लिए बुलावा भी आ सकता है या फिर कोई साझेदारी करने का ऑफर दे सकता है। व्यापारिक फेरबदल करने में और नई योजना बनाने में काम आप कर सकते हैं। अब देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन अनेक प्रकार से आपके लिए शुभ बन गया है। पुराने रुके अटके काम आगे बढ़ेंगे और पुरानी उगरानी अगर पैसे की कहीं फंसी हुई है तो आपको मिलने का योग बना हुआ है। किसी नए काम की शुरुआत आप कर सकते हैं और आज धर्म ध्यान में आपकी रुचि बढ़ेगी, परिवार का सुख आपको मिलेगा। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा नहीं है। चंद्रमा आठवें मृत्यु स्थान से गोचर कर रहा है। यह थोड़ा तकलीफदेह साबित हो सकता है। आगे दो दिन और सावधान होकर काम करने की ज़रूरत है। अपना वाहन आदि धीमी गति से चलाए, सड़क के नियमों का पालन करें, नहीं तो आपको दंड भोगना पड़ सकता है। नया इन्वेस्ट आज के दिन टालना ठीक रहेगा। अब देखते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन प्रेम, प्यार और रोमांटिक से भरा हुआ है। पति पत्नी का आपस में साथ समर्पण रहेगा, मिलना जुलना अच्छा समय बीतेगा। साथ में आप दोनों कहीं घूमने फिरने जा सकते हो, होटल आदि में, पार्क आदि में या किसी मेला में भी जा सकते हो। प्रेमी युगल आज साथ में अपने भावी जीवन के सपने बुनने में और एक दूसरे का सानिध्य पाने में पाकर मस्त रहेंगे। कुल मिलाकर आज आपका दिन अच्छा बीतने वाला है। अब मैं आज का यतिवाणी कार्यक्रम शुरू कर रहा हूँ। <clears throat> यतिवाणी कार्यक्रम में सबसे पहले आप सभी दर्शकों का यतिवाणी कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। कार्यक्रम शुरू करने से पहले मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल के नए दर्शक हैं या फिर पुराने दर्शक हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब करें और पास में लगे घंटी के बटन को भी दबाएँ ताकि जैसे ही मेरा कोई वीडियो नया पोस्ट हो तो आपको तुरंत सूचना मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। अब देखते हैं कि आज के दिन का यतिवाणी कार्यक्रम में विषय क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज का जो विषय है वह हमारे परिवार से संबंधित है। कुलदेव और कुलदेवी माता हमारे लिए एक रक्षाकवच का काम करते हैं। यह आज के यतिवाणी कार्यक्रम का विषय है। हिंदू पारिवारिक आराध्य अवस्था में कुल देवता एवं कुल देवी का स्थान सदैव रहा है। प्रत्येक हिंदू परिवार किसी न किसी ऋषि के वंशज है जिनसे उनके गोत्र का पता चलता है। बाद में कर्मानुसार इनका विभाजन वर्णों में हो गया। विभिन्न कर्म करने के लिए जो बाद में उनकी विशिष्टता बन गया और जाति कहा जाने लगा। हर जाति वर्ग किसी न किसी ऋषि की संतान है और उन मूल ऋषि से उत्पन्न संतान के लिए वे ऋषि या उनकी ऋषि पत्नी कुलदेव एवं कुलदेवी के रूप में मानी जाती है या पूज्य पूजी जाती है। पूर्व के हमारे कुलों अर्थात पूर्वजों से खानदान के वरिष्ठों ने अपने लिए एक उपयुक्त कुल देवता अथवा कुलदेवी का चुनाव कर उन्हें पूजित करना शुरू किया था। यह परंपरा बहुत पुरानी है, जब से मानव सभ्यता शुरू हुई तब से यह माना जाता है, जिससे कि एक आध्यात्मिक और पारलौकिक शक्ति कुलों की रक्षा करती है, जिससे उनकी नकारात्मक शक्तियाँ एवं ऊर्जाओं और वायव्य बाधाओं से रक्षा होती रहती है। कुलदेवी माता कुलदेव रक्षा करते हैं बाहरी बाधाओं का, तथा वे निर्विघ्न अपने कर्म पथ पर अक्सर अग्रसर रहकर उन्नति करते रहे। यानी कि परिवार के ऊपर अगर कुलदेवी माता का आशीर्वाद होता है, कुलदेवता का आशीर्वाद होता है, तो परिवार में किसी प्रकार की बाधा नहीं आती है और निर्विघ्न रूप से परिवार के लोग हैं आगे बढ़ते रहते हैं, उन्नति करते रहते हैं, सफलता पाते रहते हैं और वंश आगे बढ़ता रहता है। समय क्रम में परिवारों के एक दूसरे स्थानों पर स्थानांतरित होने और धर्म परिवर्तन करने अथवा आक्रमणकारियों के भय से धर्म बदल दिए या फिर वो दूसरी जगह विस्थापित हो गए। जानकार व्यक्ति के असमय मृत होने से संस्कारों के क्षय होने या फिर विभाज्य विजातीय पनपने, इनके पीछे के कारण को न समझ पाने आदि के कारण बहुत से परिवार अपने कुल देवता देवी को भूल गए, अन्यथा उन्हें मालूम ही नहीं रहा कि उनके कुल देवता देवी कौन है या किस प्रकार उनकी पूजा की जाती है। इनमें पीढ़ियों से नगरों में रहने वाले परिवार अधिक है। कुछ स्वयंभू आधुनिक मानने वाले और हर बात में वैज्ञानिकता खोजने वाले ने भी अपने ज्ञान के गर्व में अथवा अपनी वर्तमान अच्छी स्थिति के गर्व में इन्हें भूल भुला दिया या इन्हें छोड़ दिया या इन पर ध्यान नहीं दिया कि हमारे कुल के कुल देवता और कुल देवी माता कौन है। कुल देवता या कुल देवी की पूजा छोड़ने के बाद कुछ वर्षों तक तो कोई खास अंतर महसूस नहीं होता है या समझ नहीं आता है, किंतु उसके बाद जब सुरक्षा कवच पूर्ण रूप से हटता है तो परिवार में दुर्घटनाएँ, नकारात्मक ऊर्जाएँ, वायु बाहर की बाधाएँ बेरोक टोक प्रवेश करना शुरू कर देती है। नज़र लगना, टोने टोटके होना, मैली विद्याओं का प्रयोग होना, यह सब जिस घर में कुल देवी माता का स्थान नहीं होता है, कुल देवता का स्थान नहीं होता है, पूजन नहीं होता है, वहाँ अधिकतर देखने को मिलती है। उन्नति रुकने लगती है, पीढ़ियाँ अपेक्षित उन्नति नहीं कर पाती, संस्कारों का क्षय, नैतिक पतन, कलह, उपद्रव, अशांति शुरू हो जाती है। ऐसे परिवारों में जहाँ कुलदेवी माता का पूजन नहीं किया जाता, व्यक्ति कारण खोजने का प्रयास करता है, कारण जल्दी नहीं पता चलता क्योंकि व्यक्ति की ग्रह स्थितियों से इनका बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता है। कुल देवता या कुल देवी हमारे वह सुरक्षा आवरण है जो किसी भी बाहरी बाधा यानी कि नकारात्मक ऊर्जाओं के ऊर्जाओं से परिवार की अथवा व्यक्ति पर प्रवेश करने से पहले खुद संघर्ष करती है और उन्हें रोकती है। यह पारिवारिक संस्कारों और नैतिक आचरण के प्रति भी समय समय पर सचेत करते रहते हैं।
यह इन्हीं पूजा, यदि इनकी पूजा नहीं होती है या उनको पूजा बराबर से नहीं मिलती है तो वे नाराज़ भी हो सकते हैं या रूठ सकते हैं या फिर वहाँ से अपनी जो रक्षा का कवच है वह ख़त्म भी कर सकते हैं या निर्लिप्त होकर वहाँ विराजमान रहते हैं। ऐसे में आप किसी भी इष्ट की आराधना करें, वह जो आप आराधना साधना करते हैं वह उस इष्ट तक कभी नहीं पहुँचती, क्योंकि आपके घर में कुलदेवी या कुलदेवता का पूजन नहीं होता है। तो आप किसी दूसरे देवी देवता का पूजन करते हैं तो वह आपका पूजन उस देवता तक नहीं पहुँचता है, क्योंकि जो कुलदेव होते हैं या कुलदेवी होते हैं वह सेतु का काम करना बंद कर देते हैं। बाहरी बाधाएं, अभिचार आदि नकारात्मक ऊर्जा बिना बाधा व्यक्ति तक पहुँचने लगती है। <clears throat> कभी कभी व्यक्ति या परिवारों द्वारा दी जा रही इष्ट की पूजा कोई अन्य बाहरी वायव शक्ति यानी कि बाहरी बाधा, वह जो हम इष्ट की पूजा करते हैं वह उन अशुभ देवों तक या अशुभ आत्माओं तक पहुंचना शुरू हो जाती है। अर्थात वह पूजा इष्ट तक नहीं जाती, न उसका लाभ हमें मिलता है। ऐसा कुल देवता की निर्लिप्तता अथवा उनके कम सशक्त होने से होता है। कुल देवता या कुल देवी को सशक्त करने के लिए नियमित उनका घर में पूजन होना चाहिए, उनका स्थान होना चाहिए और हर घर, हर घर के हर शुभ काम से पहले घर का जो भोजन बनता है उनका भोग कुल देवता को या कुल देवी माता को लगाया जाना चाहिए। कुल देवता या देवी संबंधित व्यक्ति के परिवार पारिवारिक संस्कारों के प्रति संवेदनशील होते हैं और पूजा पद्धति उलटफेर, विधर्मीय क्रियाओं अथवा पूजाओं से रुष्ट हो जाते हैं। कुलदेवी माता या कुलदेव होते हैं वह चाहते हैं कि उनके जो कुल के देवी देवता हैं उनका ही पूजन किया जाए। अगर दूसरे जाति के धर्म के देव, देवी देवताओं का पूजन किया जाता है तो फिर वह कुल देवी देवता रुष्ट हो जाते हैं यानी नाराज़ हो जाते हैं। सामान्यतः इनकी पूजा वर्ष में एक बार अथवा दो बार निश्चित समय पर होती है। यह परिवार के अनुसार भिन्न भिन्न समय होता है और भिन्न भिन्न विशिष्ट पद्धति भी होती है। साल में दो बार कुल देवता या कुलदेवी माता का पूजन किया जाता है, स्थापना की जाती है और हर बार इनका जो पूजन का विधान होता है वह एक समान रहता है। शादी विवाह, संतानोत्पत्ति आदि होने पर इन्हें विशिष्ट पूजाएं भी दी जाती है। यदि यह सब बंद हो जाए तो या फिर आ, हम इसको ना करें, पहले भोग लगाना या शादी हो या संतान उत्पत्ति हो और उनको याद करके उनके फेरी ना देवे या उनका भोग ना लगाए, उनकी पूजा ना करे तो वे नाराज़ हो जाते हैं या कोई मतलब ना रखकर मूक दर्शक जैसे बन कर रहते हैं और परिवार बिना किसी सुरक्षा आवरण के पारलौकिक शक्तियों के लिए खुल जाता है, यानी कि बाहरी बाधाओं के लिए खुल जाता है, जिसको हम नज़र दोष कहते हैं, <clears throat> टोकने का दोष कहते हैं या मेली विद्या या किसी ने टोना टोटका कर दिया, यह बातें करते हैं, उसको वायव्य बाधाएं कहा जाता है।
परिवार में विभिन्न तरह की परेशानियां शुरू हो जाती है, अतः प्रत्येक व्यक्ति और परिवार को अपने कुल देवता या देवी को जानना चाहिए तथा यथा यथा योग्य उन्हें पूजा प्रदान करनी चाहिए, उनको घर में स्थान देना चाहिए और जिससे कि परिवार की सुरक्षा का कवच है वह और ज़्यादा मजबूत हो जाए। लेकिन एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको जब तक कंफर्म ना हो जाए कि यही हमारे कुल के देवता है और कुल देवी माता है, तब तक उनको घर में स्थान नहीं देना चाहिए। पहले चार जगह पूछताछ करके कंफर्म कर लेना चाहिए। यह था आज के दिन का यतिवाणी कार्यक्रम, जिसमें मैंने आपको कुलदेव कुलदेव और कुलदेवी कुलदेव देवी माता के बारे में जानकारी दी कि यह हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण होते हैं और यह कौन होते हैं जो हमारे पूर्वज जहाँ से हमारा परिवार शुरू हुआ है उस ऋषि के नाम से गोत्र आदि माना जाता है। यह था आज के दिन का यतिवाणी कार्यक्रम। और अब देखते हैं कि बाकी बची हुई जो हमारी राशियां हैं उनका आज का दिन कैसा बीतने वाला है। अगली हमारी राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन मध्यम फलप्रद है। चंद्रमा का षडाष्टक योग किंतु परंतु वाली स्थिति में आपको रखेगा। छोटे काम के लिए भी अधिक मेहनत और दौड़ धूप करनी पड़ सकती है। आर्थिक सामाजिक स्थिति थोड़ी सी कमज़ोर ही रहने के संकेत मिल रहे हैं। वाणी पर नियंत्रण रखें वरना अपमान भी आपका हो सकता है। अब देखते हैं धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है, शुभ परिणाम देने वाला है और साथ ही अनेक प्रकार से छोटी छोटी खुशियां और लाभ देगा। संतान के विषय में जो चिंताएं रही होगी वो आज दूर हो जाएगी या ख़त्म हो जाएगी। नए काम की रूपरेखा बनाने और यात्रा का प्रोग्राम बनाने में दिन आप बिताना चाहे तो खूब बातें करके बिता सकते हैं। अब देखते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए दिन अच्छा है, लेकिन आज चौथा चंद्रमा है, इसलिए क्रोध और अहंकार कर, न करें, जिद न करें, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें वरना किसी से मतभेद बढ़ सकता है। सामाजिक और परोपकार के कार्यों में सफल होंगे। साथ ही आज स्थायी संपत्ति संबंधी मामले भी सुलझाने में सफलता मिल जाएगी। अब देखते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आज आपको अपनी सूझबूझ और चतुराई से काम करना है और अगर कोई सामाजिक या सामूहिक कार्य हो तो सबके साथ मिलकर काम करेंगे तो पद प्रतिष्ठा का लाभ मिलने के साथ यशवृद्धि और धनवृद्धि होने का भी योग बना हुआ है। अब देखते हैं आखिर में मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा विपरीत योग बन गया है और यही योग आज आपको छोटे छोटे कामों में उलझा कर व्यस्त रखेगा और आप अपने ज़रूरी काम के लिए समय निकाल नहीं पाएंगे। अपनी सोच को थोड़ा विस्तृत रखना, इससे आज के समय का फ़ायदा आप उठा सकते हैं। यह था आज के दिन का पंचांग और बारह राशि का राशिफल। और राशिफल के बीच में मैंने यतिवाणी कार्यक्रम में आपको आज कुल देवता और कुल देवी माता के बारे में जानकारी दी। कल फिर मैं नए वीडियो में नए पंचांग, नए राशिफल और यतिवाणी में किसी नए विषय पर जानकारी लेकर आऊँगा। तब तक जय जिनेंद्र।